नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम। मैं nidhi shrimali आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने कुंभ राशि वालों का नवंबर माह का मासिक राशिफल लेकर उपस्थित हुई हूँ और सबसे पहले जान लेते हैं इस माह में आने वाले कुछ विशेष व्रत और त्योहारों के बारे में। एक नवंबर को सुहागिनों का सबसे बड़ा पर्व करवा चौथ मनाया जाएगा। दस नवंबर को धनतेरस का पर्व आ रहा है, जो कि पंच दिवसीय पर्व की शुरुआत माना गया है। वहीं 12 नवंबर को दीपावली का पंच दिवसीय पर्व मनाया जाएगा। तेरह नवंबर को गोवर्धन पूजा की जाएगी। वहीं 15 नवंबर को भाई दूज का पर्व मनाया जाएगा। 26 नवंबर को देव दीपावली आ रही है। वहीं 27 नवंबर को गुरु नानक जयंती मनाई जाएगी। तो ये है कुछ विशेष व्रत और त्योहार जो कि इस माह को बना रहे हैं विशेष। अब जान लेते हैं कि ग्रहों की स्थिति के हिसाब से ये माह कैसा रहेगा। सबसे पहले ग्रहों के राजा सूर्य की बात करते हैं, जो कि वर्तमान में अपनी नीच की राशि तुला में विराजमान है और 17 नवंबर को अपनी सम राशि वृश्चिक में प्रवेश करेंगे। वहीं बुध ग्रह की बात करें तो वर्तमान में अपनी अतिमित्र राशि तुला में विराजमान है। 6 नवंबर को राशि परिवर्तन कर अपनी मित्र राशि वृश्चिक में प्रवेश करेंगे और 27 नवंबर को पुनः राशि परिवर्तन कर अपनी शत्रु राशि धनु में प्रवेश कर जाएंगे। वहीं मंगल ग्रह की बात करें तो वर्तमान में अपनी मित्र राशि तुला में विराजमान है और 16 नवंबर को अपनी खुद की राशि वृश्चिक में स्वग्रही हो जाएंगे। गुरु ग्रह इस पूरे माह अपनी अतिमित्र राशि मेष में विराजमान रहेंगे। वहीं शुक्र ग्रह वर्तमान में अपनी सम राशि सिंह में विराजमान है और तीन नवंबर को अपनी नीच की राशि कन्या में प्रवेश करेंगे। वहीं तीस नवंबर को पुनः राशि परिवर्तन कर अपनी खुद की राशि तुला में स्वग्रही हो जाएंगे। शनि ग्रह की अगर बात करें तो वे इस पूरे माह अपनी मूल त्रिकोण की राशि कुंभ में विराजमान रहेंगे। राहु और केतु अपनी सम राशियां मीन और कन्या में इस माह विराजमान रहने वाले हैं। तो ये है इस माह की ग्रह गोचर की स्थिति का हाल। गुरु और राहु का चांडाल योग खत्म हो चुका है, तो सभी राशियों को इस योग का दुष्प्रभाव देखने को मिल रहा था। राहु 30 अक्टूबर को राशि परिवर्तन कर मीन राशि में प्रवेश कर चुके हैं और राहु का ये राशि परिवर्तन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप जानना चाहते हैं कि आपकी राशि के अनुसार राहु के क्या रिजल्ट रहने वाले हैं, क्योंकि लगभग 18 माह तक राहु एक ही राशि में विराजमान रहते हैं, तो अगर आप अपने परिणामों से अवगत होना चाहते हैं, सावधानियों को ध्यान रख अपने भविष्य को उन्नत बनाना चाहते हैं, तो आप राहु के राशि परिवर्तन के वीडियो जिसके डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए गए वहां क्लिक करके उन वीडियोस का लाभ अपनी राशि के अनुसार प्राप्त कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं आगे और जान लेते हैं कि कुंभ राशि वालों के लिए नवंबर माह कैसा रहेगा। यानी शुरू करते हैं कुंभ राशि वालों का नवंबर माह का मासिक राशिफल। और राशिफल की शुरुआत मैं आपको बता दूं कि ये जो मैं आपको राशिफल दे रही हूँ ये चंद्र गणनाओं पर आधारित है और आपकी राशि और लग्न दोनों के हिसाब से समान रूप से प्रभावशाली है। तो सबसे पहले आपके राशि स्वामी की बात करते हैं जो कि हैं शनि, और शनि कुंभ राशि में स्वग्रही होकर बैठे हैं, शश नामक महापुरुष योग भी बना रहे हैं। मकर और कुंभ राशि के स्वामी ग्रह शनि इस माह आपको बहुत ही अच्छे परिणाम देने वाले हैं। खासकर कुंभ राशि वालों के लिए तो ये समय बहुत ही शानदार रहेगा क्योंकि शनि अपनी मूल त्रिकोण की राशि में स्वग्रही होकर बैठे हैं, शश नामक महापुरुष योग भी बना रहे हैं, इसीलिए ये समय आपके लिए सफलतादायक रहेगा। अगर अब तक आप मेहनत कर रहे थे और मेहनत का यथेष्ट फल नहीं मिल रहा था तो शनि जब से कुंभ राशि में आए हैं तब से आपको अपनी मेहनत का यथेष्ट फल जरूर प्राप्त होगा। बस आपको मेहनत बहुत अच्छे से करनी है, लगन और निष्ठा से जो भी कार्य करेंगे उसमें सफलता जरूर अर्जित करेंगे। सामाजिक मान सम्मान में बढ़ोतरी होगी, पारिवारिक सुखों में वृद्धि होगी। वहीं वर्क प्लेस पर भी आपके कार्यों को सराहा जाएगा, आपकी मेहनत को सराहा जाएगा। और अगर आप पर कोई झूठे आरोप हैं तो उसमें क्लीन चिट मिल जाएगी। आर्थिक स्थितियों से परेशान है तो उससे भी आपको मुक्ति मिलेगी। वहीं इस समय शत्रु भी परास्त होते हुए दिखाई देंगे। यानी आप जो भी लगन और निष्ठा से कार्य कर रहे हैं उन कार्यों में आप सफलता जरूर हासिल करेंगे। अब आ जाते हैं आपके द्वितीय भाव पर। द्वितीय भाव के स्वामी हैं गुरु, और गुरु अपने से एक घर आगे जाकर बैठे हैं। धनेश का अपने से एक घर आगे जाकर बैठना आपके कार्यों में आपको बहुत ही अच्छी और शानदार सफलता दिलवाएगा। वैसे भी गुरु ज्ञान के देवता हैं, मेहनत करवाते हैं, यश, प्रसिद्धि, मान सम्मान सब दिलवाते हैं और ये समय आपके धनागमन के स्रोतों को बढ़ाता हुआ दिखाई देगा। रोजमर्रा के लाभ में वृद्धि होगी, कुटुंब में मान सम्मान की प्राप्ति होगी। किन्हीं रिश्तेदारों से अगर मतभेद चल रहे थे तो वो अब समाप्त हो जाएंगे। घर में मांगलिक कार्यक्रमों की रूपरेखा रखी जाएगी। वहीं गुरु चूंकि आपके लाभ भाव के भी स्वामी हैं तो लाभेश का अपने से पंचम जाकर बैठना आपकी लाभ की स्थितियों को बढ़ाता हुआ दिखाई देगा। इस समय आप अच्छा और उत्तरोत्तर लाभ प्राप्त करेंगे। इस समय अचानक धन लाभ से आपका मनोबल बढ़ा हुआ दिखाई देगा। आपकी इच्छाएं पूर्ण होगी, लेवल और सर्कल बढ़ेगा और जो मैन्युफैक्चरर्स हैं उनको बहुत अच्छा लाभ प्राप्त होगा। वहीं इस समय जो मैनेजमेंट से संबंधित कार्यों में कार्यरत है उनके लिए भी ये समय शानदार परिस्थितियों से भरा रहेगा। तो गुरु के रिजल्ट धनेश और लाभेश दोनों के हिसाब से बेहतर मिलेंगे, अच्छे मिलेंगे। अब आ जाते हैं आपके पराक्रम भाव पर। पराक्रम भाव के स्वामी हैं मंगल, और मंगल यहाँ पर आपके पराक्रमेश भी हैं और कर्मेश भी हैं। मंगल जो कि आधे माह तक यानी 16 नवंबर तक आपके भाग्य स्थान में बैठेंगे और 16 नवंबर को राशि परिवर्तन कर वे आपके कर्म भाव में स्वग्रही हो जाएंगे। आधा माह आपके लिए थोड़ा सा जरूर उतार चढ़ाव से भरा कर्म स्थान के हिसाब से रह सकता है, क्योंकि कर्मेश अपने से बारहवें बैठेंगे परंतु 16 नवंबर को जैसे ही मंगल आपके कर्म भाव में आएंगे, आपको अभूतपूर्व सफलताएं प्राप्त होगी। खासकर पुलिस, सेना, नेवी जैसे अगर आप एग्जाम दे रहे हैं और उनमें आप निकलना चाहते हैं तो इस समय आपका सिलेक्शन श्योर है। अगर आप ऑलरेडी गवर्नमेंट जॉब में हैं या उच्च प्रशासनिक पदों पर हैं, किसी ऐसी डेयरिंग जॉब से जुड़े हैं, तो डेफिनेटली ये समय आपके प्रमोशन और इंक्रीमेंट को बढ़ाएगा, अधिकारियों से आपके तालमेल को और अधिक बढ़ाएगा। इस समय बड़ी-बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ आपके हाथ लगेगी और आपके कार्यों के लिए आपको सम्मानित भी किया जाएगा। वहीं मंगल चूंकि पराक्रमेश हैं, पहले वो अपने ही घर को देख रहे हैं और उसके बाद मंगल चले जाएंगे अपने ही घर में और कर्म भाव में स्वग्रही होंगे। दोनों ही परिस्थितियों में पराक्रमेश भी अपनी पावर को दिखाते हुए दिखाई देंगे। इस समय आप खुलकर अपनी प्रतिभा को दिखा सकते हैं और आपका जो प्रदर्शन है वो सराहनीय रहेगा। रिस्क अगर आप किसी भी काम में लेंगे तो उसमें आप सफलता भी हासिल करेंगे, यानी आपके लिए जो भी रिस्की फैक्टर होंगे वो वर्क कर जाएंगे और रिस्क लिए बिना कोई भी व्यक्ति आगे नहीं बढ़ सकता। रिस्क लेंगे तभी तो आगे बढ़ेंगे और हमारी जिज्ञासाओं को पूर्ण कर हम आगे से आगे कामयाबी को प्राप्त कर सकते हैं, पर रिस्क लेना बहुत आवश्यक है। तो इस समय आपको रिस्क लेना आना चाहिए, अपनी पावर को सही दिशा में लगाएं और इस पावर से आप सफलता को सुनिश्चित जरूर करेंगे। अब आते हैं आपके सुख स्थान पर। आपके सुखेश और आपके भाग्येश हैं शुक्र, और यहाँ पर शुक्र हैं आपके कुंडली में योग कारक ग्रह। शुक्र की अगर मैं बात करूं तो आपके अष्टम भाव में नीच के हो रहे हैं, साथ में केतु के साथ जड़त्व योग भी बना रहे हैं। दोनों ही परिस्थितियों में, चाहे वो सुखेश हो चाहे भाग्येश हो, दोनों की ही परिस्थितियों में ये समय आपके लिए इतना अच्छा नहीं रहेगा, क्योंकि शुक्र हो रहे हैं नीच के, तो सुखों में कहीं ना कहीं फ्लक्चुएशन आपको देखने को मिलेगा। अचानक खर्चे आपको परेशान कर सकते हैं, जैसे घर के रिनोवेशन पे खर्चा आ गया, कोई इलेक्ट्रॉनिक आइटम खराब हो गया, अचानक से वाहन खराब हो गया और अचानक से ऐसा हो गया कि आपको नया लेना पड़ जाएगा। तो इस तरीके से आपका बजट इम्बैलेंस हो सकता है, थोड़ा सा संभल कर रहने की आवश्यकता है। वहीं प्रॉपर्टी से संबंधित कार्यों में बहुत सावधानी रखें, खासकर प्रॉपर्टी के क्रय विक्रय में सावधान रहें, क्योंकि ऐसे कार्यों में अगर लापरवाही की तो नुकसान की स्थितियां बहुत अधिक देखने को मिल सकती है। और अगर कोई भी पेपर साइन करने जा रहे हैं तो पहले उस पेपर को पढ़ के ही उस पर साइन करें, वरना आपके साथ धोखा भी हो सकता है। इस समय आप भाग्य के भरोसे ना बैठें और रिस्की कामों में इन्वेस्टमेंट बिल्कुल भी ना करें। गलत मार्ग की तरफ ना प्रेरित हो, यानी नशे की तरफ, अल्कोहल की तरफ, ड्रग्स की तरफ, या फिर विपरीत लिंग के प्रति आकर्षण या फिर एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स होना, इस तरह की चीज़ों से जितना हो सके दूर रहने का प्रयास करें, क्योंकि ये समय आपको इन मार्ग पर धकेलेगा जरूर, पर आपको सावधानी के साथ आगे बढ़ना होगा, वरना परिणाम आपको विपरीत मिल सकते हैं। तो शुक्र के हिसाब से ये समय इतना अच्छा नहीं है, थोड़ा सा संभल कर और केयरफुल होकर चले। अब आते हैं आपके पंचम भाव पर। आपके पंचमेश और अष्टमेश दोनों ही हैं बुध, और बुध जाकर बैठ रहे हैं आपके कर्म भाव में। बुध का कर्म भाव में जाकर बैठना आपके लिए बहुत मिक्स रिजल्ट लेकर आएगा। पंचम भाव के स्वामी बुध अपने से षष्ठम जाकर बैठेंगे और यहाँ पर बुध का अपने से षष्ठम जाकर बैठना इतना अच्छा नहीं रहेगा, थोड़ा सा केयरफुल होने की आवश्यकता है। कोई भी डिस्ट्रैक्शन इस समय आपके लक्ष्य के बीच में नहीं आना चाहिए। बहुत कंसंट्रेशन से विद्यार्थी वर्ग को पढ़ाई करनी होगी, तभी आपको सफलता प्राप्त होगी। करियर के लिए अगर आप स्ट्रगल कर रहे हैं तो आपकी मेहनत के दम पर आप परिणामों को अपने लिए सकारात्मक जरूर प्राप्त करेंगे। इस समय आध्यात्मिक कार्यों में आपका मन अधिक लगेगा और वाद्य यंत्रों से संबंधित अगर आप कोई भी काम करते हैं या फिर आईटी फील्ड से, बैंकिंग सेक्टर से, अकाउंट या फाइनेंस के फील्ड से जुड़े हुए हैं, तो इन क्षेत्रों में आप अच्छे लाभ की परिस्थितियां अपने जीवन में प्राप्त करते हुए दिखाई देंगे। अब वो चूंकि अष्टम भाव के भी स्वामी हैं, अष्टमेश जाकर बैठ रहे हैं अपने से तृतीय। अष्टमेश का अपने से तृतीय जाकर बैठना, कर्म भाव में बैठना आपके कार्यों में आपको सफलता जरूर दिलवाएगा, पर इस समय आपको अपने घर से दूर रहकर यात्राएं अधिक करनी पड़ेगी। इस समय लंबी दूरी की यात्रा को खुद ड्राइव करके जाना अवॉइड करें और सोच समझकर डिसीजन लें। कोई भी डिसीजन जल्दबाजी में ना लें, किसी पर भी आंख मूंद कर भरोसा न करें, इस बात का ध्यान रखें। अब आ जाते हैं आपके रोग भाव पर। रोग भाव की अगर मैं बात करूं तो रोग भाव के स्वामी हैं चंद्रमा, जो कि फ्लक्चुएट होते रहते हैं। यहाँ पर आपको अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखना पड़ेगा। खासकर काम को लेकर ज़्यादा टेंशन नहीं करनी है, वरना सर दर्द, माइग्रेन के रोगियों को दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। इस समय कोई भी कार्य जल्दबाजी में ना करें, अति भावुकतावश अपने कार्यों में डिस्ट्रैक्शन पैदा ना करें, थोड़ा सा प्रैक्टिकल होकर सोचें, अपने शत्रुओं से सावधान रहें। अब आते हैं आपके सप्तम भाव पर। सप्तम भाव के स्वामी हैं सूर्य, जो कि आधे माह तक यानी 16 नवंबर तक रहेंगे नीच के। 17 नवंबर को सूर्य राशि परिवर्तन कर आपके कर्म भाव में आ जाएंगे। उसके बाद सूर्य के रिजल्ट आपको बहुत अच्छे मिलेंगे, खासकर जो मेडिकल के फील्ड से जुड़े हुए हैं, सोने के व्यापारी हैं, बिजली का काम करते हैं या इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स का काम करते हैं, उनके लिए आधा माह इतना अच्छा नहीं रहेगा और आधे माह पश्चात रिजल्ट आपको अपनी मेहनत के जरूर मिलेंगे। तो आधे माह तक बस अपनी मेहनत को करते चले जाइए, चाहे आपको परिणाम सकारात्मक मिले या ना मिले, क्योंकि 17 नवंबर से आपको सही और सकारात्मक परिणाम प्राप्त होते दिखाई देंगे और मेहनत का यथेष्ट फल भी मिलेगा। पर उससे पहले आपको बहुत सोच समझ कर चलना है। अपने पार्टनर से ट्यूनिंग बनाए रखें, किसी भी कार्य को जल्दबाजी में ना करें, योजनाओं को सही तरीके से इम्प्लीमेंट करें और एक प्लान ऑफ एक्शन बनाते हुए अपने जीवन में आगे बढ़ें। बस इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो किसी भी प्रकार की समस्या का सामना आपको यानी कुंभ राशि वालों को नहीं करना पड़ेगा। तो ये है कुंभ राशि वालों का नवंबर माह का मासिक राशिफल। अब आते हैं कुछ शुभ तिथियों पर कि कौन सी डेट्स आपके लिए लकी रहेगी। तीन, आठ, तेरह से पंद्रह, सत्रह, बाईस से चौबीस, छब्बीस से छब्बीस और तीस, ये डेट्स आपके लिए बहुत ही लकी रहेगी। वहीं अशुभ तारीखों के बारे में भी जान लेते हैं तो एक, दो, चार से सात, नौ से बारह, सोलह, अठारह से इक्कीस, पच्चीस, सत्ताईस से उनतीस, ये तारीखें आपके लिए इतनी अच्छी नहीं है, थोड़ा सा केयरफुल होकर चलें। वहीं अब रंग की बात करें तो इस माह आपके लिए नीला रंग बहुत ही अच्छा रहेगा। आप ब्लू के कोई भी शेड्स अपने शुभ या मांगलिक कार्यों में पहन सकते हैं। अब आते हैं उपायों पर कि इस माह व्रत और त्योहारों के हिसाब से आपको क्या उपाय करने चाहिए। तो कुंभ राशि के जातकों को धनतेरस की शाम चांदी का बर्तन खरीदकर घर ले आए। ये पात्र जल से भरा होना चाहिए। चांदी का लोटा, ग्लास या फिर मग आप लेकर आ सकते हैं। कुंभ राशि के जातकों को दीपावली पर गुरु यंत्र अभिमंत्रित कर घर के मंदिर में एक वर्ष के लिए स्थापित करना है। ऐसा करने से वह नित्य दर्शन और पूजन करने से माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होगी। देव दीपावली के दिन कुंभ राशि के लोग यदि लक्ष्मी जी की आरती के बाद श्री सूक्त का पाठ करेंगे और ग्यारह दिए किसी पोखर के पास जलाएंगे तो ऐसा करने से आपको लाभ प्राप्त होगा। वहीं कुंभ राशि के जातकों के लिए धन प्राप्त करने के लिए बहुत ही सुंदर उपाय है। आपको भगवान विष्णु और लक्ष्मी की संयुक्त रूप से पूजा आराधना करनी चाहिए, पूजन करें, वहीं रात भर जागरण भी करें, इससे आपकी आर्थिक तंगी दूर होगी। तो ये है उपाय इस माह को करने के। परंतु इस माह के अलावा यदि आप अपनी जन्म पत्रिका के माध्यम से अपने भविष्य से संबंधित कुछ प्रश्नों के उत्तर प्राप्त कर सही मार्गदर्शन से सही रेमेडीज कर सही उपाय कर अपने जीवन को उन्नति के रास्ते पर ले जाना चाहते हैं तो आप टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट और पर्सनल मीट के माध्यम से मुझसे जुड़ सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबरों पर कॉल या फिर व्हाट्सएप जरूर करें। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।